12 जुलाई से भारत और वेस्टइंडीज के बीच पहला cricket टेस्ट मैच खेला जाएगा और जैसा कि आप जानते हैं कि वेस्टइंडीज के cricket के लिए इन दिनों अच्छी खबर नहीं आई है और वो विश्व कप के लिए पहली बार क्वालिफाई नहीं कर सकी है। लेकिन इससे उबरने के लिए जो वहां का वेस्टइंडीज का cricket बोर्ड है उसने एक बड़ा कदम उठाया है और भारत का सामना करने के लिए एक लेजेंड को वेस्टइंडीज cricket टीम के साथ जोड़ दिया गया है। कौन है ये लेजेंड और उनका रिकॉर्ड क्या कहता है ये आज बताऊंगा। साथ ही आपको ये भी बताऊंगा कि जो वेस्टइंडीज की cricket टीम भारत का सामना करने के लिए तैयार है उसमें किन-किन खिलाड़ियों को अवसर दिया गया है। लेकिन पहले बता दूं कि आप देख रहे हैं न्यूज 22Scope और मैं हूं राकेश रंजन। 12 जुलाई से भारत और वेस्टइंडीज के बीच पहला cricket टेस्ट मैच खेला जाएगा और जैसा कि आप जानते हैं कि वेस्टइंडीज की टीम 48 सालों में पहली बार विश्व कप नहीं खेलने जा रही है और यह वेस्ट इंडियन cricket के लिए बड़ा झटका है। वेस्टइंडीज 1975 और उन्नीस में वर्ल्ड कप का चैंपियन रहा था, लेकिन इस बार वेस्टइंडीज की टीम जो है विश्व कप में नहीं दिखेगी। इससे निकलने के लिए, ये जो एक ट्रॉमा वाली स्थिति आ गई है, यहां से निकलने के लिए लेजेंड को वेस्ट इंडियन cricket के साथ जोड़ा गया है। वेस्टइंडीज cricket के लेजेंड कौन है ये? ये कोई और नहीं है, ये हैं brian lara. जी हां, brian lara ने वेस्टइंडीज की cricket टीम को ज्वाइन किया है, एक खिलाड़ी के तौर पर नहीं, एक परफॉर्मेंस मेंटोर के तौर पर। और इनका काम होगा कि जो ये वेस्टइंडीज के cricket का मोराल है उसको अपलिफ्ट करें और जो वेस्ट इंडियन cricket गर्त में जा रहा है उसे वहां से रिवाइव करें। ये काम है brian lara का और brian lara ये काम कर सकते हैं। उनके रिकॉर्ड्स के बारे में सभी जानते हैं। दोनों ही फॉर्मेट, टेस्ट या वनडे की बात कर लें, दोनों में उनके 10,000 से ज्यादा रन हैं। और टेस्ट cricket की अगर हम बात करें तो एक पारी में सर्वाधिक रन बनाने वाले बैटर वही हैं। जी हां, 400 रनों की पारी उन्होंने खेली थी। तो एक सही व्यक्ति का चुनाव जो है कैरेबियन बोर्ड ने किया है, जो कि वेस्टइंडीज की cricket को रिवाइव कर सकता है। अब हम बात कर लेते हैं कि पहले cricket टेस्ट मैच के लिए जो वेस्टइंडीज की टीम घोषित हुई है उसमें कौन-कौन है। तो आपको बता दूं कि दो नए खिलाड़ियों को इस वेस्टइंडीज की टीम में शामिल किया गया है। दोनों ही लेफ्ट हैंडर बैटर हैं। इसके अलावा दो खिलाड़ियों को, जिसमें एक ऑलराउंडर है, उनकी टीम में वापसी हुई है। कौन कौन है ये? अगर हम बात करें दो नए चेहरों की तो वो हैं किर्क मैकेंजी और अलिक अथनीज। ये दोनों लेफ्ट हैंडर बैटर हैं और जो वेस्ट इंडीज cricket बोर्ड के चीफ सेलेक्टर हैं डेस्मंड हेंस, उन्होंने कहा कि दोनों ने ए टीम के दौरे पर बांग्लादेश में कमाल का प्रदर्शन किया है और जो परिपक्वता दिखाई है वो डिजर्व करते हैं कि वो टेस्ट टीम में आए, इसलिए उन्हें टीम में शामिल किया गया है। लेकिन जो आप टीम देखेंगे ना, उससे ऐसा लगता है कि वेस्टइंडीज की टीम अपने तेज गेंदबाजों के जरिए भारतीय टीम की परीक्षा लेने वाली है। टीम में बहुत सारे नाम हो सकता है आप न जानते हो, लेकिन वैसे नाम हैं खास करके तेज गेंदबाजी के डिपार्टमेंट में जिन्हें सभी जानते हैं। केमार रोच होंगे, जैसन होल्डर होंगे, अल्जारी जोसेफ होंगे, तो ये ऐसे गेंदबाज हैं जो भारतीय बैटर्स के लिए खतरा पैदा कर सकते हैं और अगर इन्होंने दबाव बना दिया तो इंडियन टीम के लिए मुश्किलें बढ़ सकती हैं। अगर हम पूरी टीम पर बात करें तो ब्रेथवेट को कप्तान बनाया गया है, क्रेग ब्रेथवेट को। इनका कमाल का प्रदर्शन रहा है और इनका रिकॉर्ड्स जो है वो अच्छा रहा है। हाल के दिनों में भी इन्होंने अच्छा प्रदर्शन किया है। टीम के उपकप्तान जो हैं वो जर्मेन ब्लैकवुड बनाए गए हैं। इसके अलावा अलिक अथनीज, जैसा कि मैंने आपको कहा कि वो एक लेफ्ट हैंडर बैटर हैं, वो शामिल किए गए हैं। शिव नारायण चंद्रपॉल को सभी जानते हैं, गुजरे जमाने के कमाल के बैटर हैं, सचिन के एरा में आपने उन्हें खेलते हुए देखा भी है। तो आपको बता दूं कि जो उनके बेटे हैं टेगनरीन चंद्रपॉल, जिन्होंने की बहुत ही अच्छी शुरुआत की है टेस्ट cricket में, उन्हें भी टीम में जगह दी गई है और वो खेलेंगे, वो भी लेफ्ट हैंडर बैटर हैं। इसके अलावा रहकीम कॉर्नवॉल, जिनकी की वापसी हुई है और लगभग साढ़े छह फीट के खिलाड़ी हैं ये और बहुत डील डॉल वाले ये खिलाड़ी हैं और अच्छी हिटिंग भी कर लेते हैं, ऑफ स्पिनर भी हैं। इनकी वापसी हो रही है। 2021 में वो श्रीलंका के खिलाफ गॉल टेस्ट के बाद से टीम से बाहर चल रहे थे, लेकिन वो स्पिन डिपार्टमेंट रहेगा, उसमें जो है अपनी जिम्मेदारी निभाएंगे। इसके अलावा विकेटकीपर जोशुआ डिसिल्वा होंगे, शनॉल गैब्रियल भी तेज गेंदबाज हैं, वो भी टीम में होंगे। तो मैंने कहा ना कि तेज गेंदबाजों से घेरने का प्रयास करने वाली है वेस्टइंडीज की टीम। तो इसके अलावा जैसन होल्डर, अल्जारी जोसेफ, इसके अलावा किर्क मैकेंजी की बात मैंने की, जिनका कि आप कह सकते हैं कि डेब्यू हो सकता है और उन्हें टीम में शामिल किया गया है। तो किर्क मैकेंजी जो हैं वो लेफ्ट हैंडर बैटर हैं और स्पिन गेंदबाजी भी कर लेते हैं। इसके अलावा रेमॉन रिफर हैं जो एक ऑलराउंडर हैं, लेफ्ट आर्म सीमर हैं और इसके अलावा लोअर डाउन दी ऑर्डर अच्छी बैटिंग भी कर लेते हैं। केमार रोच और जोमैन वारिकन है, ये लेफ्ट आर्म स्पिनर हैं। तो एक संतुलित टीम चुनने का प्रयास जो है वेस्टइंडीज की ओर से किया गया है और आप कह सकते हैं कि भारतीय टीम को एक चुनौती पेश करने के लिए वेस्ट इंडियन टीम जो है वो पूरी तरह से तैयार है। brian lara के जुड़ने से टीम का मनोबल बढ़ेगा और इतना ही नहीं, अगर हम बात करें तो ये जो टीम है उससे लगता है कि तेज गेंदबाजी का जो उनका डिपार्टमेंट है वो अच्छा है और कई प्रतिभाशाली खिलाड़ी भी टीम में हैं। तो एक तगड़े मुकाबले की उम्मीद हम कर रहे हैं 12 जुलाई से भारत और वेस्टइंडीज के बीच। अभी आपसे अनुमति चाहूंगा, इजाजत दें, नमस्कार।